अब बूर्णिंग एप लोग आयोप सब लुप्ठी होंगे है ना तो लास्ट लेक्षर में हम लोग एपी के समप को कुछन किये थे तो लगोकर कल के लेक्षर में पाच कोशन कर पाए थे तो फांस कोशन इस कोशन में कर लेते हैं कि यह बहुत सारा कोशन जो है जो हमसे पान्स पूर्णिंग लाएं बच्चो और उसको भी साज दील करें आप देखेंगे कहां कहां पर क्या क्या प्रोब्लम आ रही है चलिए हम लेक्षर को लिए हुए है कोशन आपका पहले से लिखा हुआ मैं सन्क्राइब गया है इस डिया राट तू एन फ्लस वन टर्म प् एक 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 है उसमें लगाओ अपा ट्वें प्लस वन टर्म है अब उसमें और टर्म को अलग करना है इवन टर्म को अलग करना है और टर्म को अलग करना है और टर्म को सम करना है इवन टर्म को सम करना फिर दोनों को डिवाट करना तो उसका रिशियो में प्रूब करना है ए पर अगर एपी है तो फटार्ट करते हैं प्रुड़ कर यह आपका टो डल टर्म को डिनोट कर रहा है इसमें हमें अलग क्या करने लेना है ओर्ड टर्म अलग कर लेना है और टर्म क्या होगा पहले तो यह पहला तर्म है यह दूसरा यह तरह से बढ़ेगा और फॉर्ट कर लेते हैं यहां अगर इविन की बात करें कि बात करें तो यह प्लस पर जाएगा अब कॉस्ट्ट यह है थोड़ा सा अलाग अलाग करने इसमें कितना तर्म होगा इसमें कितना तर्म होगा सब्सक्राइब तो शोड़ा नंवर कितना होगा तो उसके लीवाच चोड़ा तर्म या आटाल पांच रिगा रहा चाहां तो फोड़न कितना तर्म है कितना यह ज़िए जसमें कितना और पर कितना टर्म ऑंज़नबर पर नु 9 तो थी फोर फाइब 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 होगे पहला तर्म दूसरा तर्म तिसरा तर्म चोहर तर्म पज़ाब अब बत आईश्म में कितना पीस है कितना डिज़िट इस दो इविन है और तिन और है तो कहाने कॉंसेट यह है बच्छों कि अगर टोटल और नमबर में टर्फ होग में मं पॉंसरा इक्षिटल समर्फ होगा इसको मारा करेंगे एक तम और उसे चाहर जागा इसे तर्म है तो पांस को पॉंसरे क्या जेको है तो न यूड़ी चे और दू क्शे और दो इविए तो यहां पर ऊंसर्प कि लिए आगर आपके पास गारा कर टोट तोटल इसमें कितना और है कितना इवेन है तो इसको क्या कि जाएगा बारा आ गया पूजिट बैट किते हैं छे और ऐसे कम एक पांच इवेन शे और तर्व पांच इवन तर्व नहीं भी निवेन दुखते हैं यह थे आख अब कि तो आख इवेन अब देखें कितना इवेन यहां इसमें कितना और है और कितना इवेन है यह चीज हम लोग आइंटिटिफाई कर सकते हैं तो हमारे पास यहां देखना है कि हमारा पे ब इभेन ग्ताक हें पांचे उड्रात था अगर सब्सक्राइब यहां पर न किसमें आपको समझना है तो डाल अपके पास 2N प्लस बंट तर्म है इस इसी के तो आपको समझना है तो आपके पास 2N प्लस बंट तर्म है है किषितना अपका पाशा से इसमें और टर्म गिसा एंफ टर्म टर्म इवन टर्म की ईवन टर्म है अगर आप इन दुन को आड करते हैं तो टर्म बन लोगर तो आपको तर्म आ जागा वह वह स्कूलड झाल एंप यहां पर एक कमेन तो अधिल है और वैकल पर देखों बिग अर D का वेल्य गजों в वच्छ ।erei गजुछ डी का द्यूटी गज़ गज़ गाश्छ अब इसका स्म निकाला उसका स्म निकाला हमें प्रेस्टेिंग खायगा आगा गजुतं रडस की रडसा स्ट लोगा गज़ी कालें असल गज़ मिवर्प्र स्ट बैर कर। फाम छो किना वैलू एंप्लस गाइड वैलू उदेडवाए तो यहाँ यहाँ प्लास गाइड प्लस गाइड़ आ हाँ यहाँ थी आपको टी तू एंटी यह है कि ना तू अबर कॉमन भी ले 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 तो आपके पास क्या बचेगा एन प्लस बन ए प्लस एंडी बचेगा तो यहां पर खास दिक्कत है ही चले अब यहां पर हम सम्म निकालते हैं इसका सम्म क्या हो जागा एन बाइटू कि पहले फॉर्मुला लिख रहे उसके बाद न उसके बाद लगागा एन बाइटू तू एंडिग पलिस और अब संक्राइग दक्या यहां प्लस टी अहां से क्या होगा? सुलिट काल लेंगे सी हुदिकत निकाल लेंगे शर्य से सब्सक्राइब वह नहीं हमारे पास क्या है यह पैसन का फ़यलू क्या है अगर हम दोनों को डिवाइट नहीं नहीं आए यह तो निकालना थे कि अगर दोन कि अच्छा कोष्यन था कुस कोष्यन है इससर्ग के यो थोद्व र लगनद है इसलिए थोड़ा सा आलाग इसलिए सब कोशन को करना थोड़ा सा जरूरी है बागे कुश-कुश कोशन तो आप 10 क्लास में पढ़ चुक थे इसलिए कोई दिक्कत नहीं है इसलिए और तो इसलिए इसलिए कितना हो गाऊ तो इन फ्रोंट यह कितना हो है धी और इसलिए अधर कर लिए दोनों का सम निकालके शिरूब तो आप पर भी कोशन कोशन नेक्स कोशन भी करते हैं आप प्रेटो लेके बैठे हुए होगे आप प्रेंगी नेक्स कोशन है इसको सॉल्ट कीजिए और यह कोश्य तो अच्छे पीजवल होगा है अब एक दो मिनिट रूप जाते हैं आप पहुंच करके इसको बनाएगे चलिए चलिए अब इसको हम भी बनाते हैं क्या कोशन है सम of the first PQR term, PQR term इतना term का सम यानि कि दिया हुआ क्या AP इस ABC अच्छा P term का सम हमारा दिया हुआ है A Q term का सम दिया हुआ है B और R term का दिया हुआ है C हमारे पास sum of the term पहले से परभाइड हैं तो प्रूप करना है A by P Q minus R plus B by Q, R minus P plus E by R P minus Q is equal to 0 यह प्रूप करना है सबसे पहले हमारे पास क्या है हमारे पास सबसे पहले इसे भी लिखेंगे सबसे एक बात यहां पर जो विखेंगे पहले से यूज कर लिया है एक को वालों ने पहले से यूज कर लिया है यूज को पहले से यूज कर लेगा तो हम लोगा कुछ और माल लेटे हैं नहीं नहीं अचलीजिकल बता अब हम यूग बनान सेखेंगे तुम्धा वाइन नहीं पता तो यहां प्रीने कुछ लुब रिए बच्छा प्रश्टो प्रुर्च के शली कि भी नुन स्केर है एक रष्ट केहरें आखक कि लिए यहां पर फिर्श को ने पास्ति का स्था्वाइन प्लस्ति प्रश्क्रीप थीजर्डबिक आहिए अ प्रश सबस्क्राइब हम यह भी ध्यान देना है कि हमको लाना एवाई पी और भी वाई क्यों तो एवाई पी कहां लाएंगा एंकि पी को कही ने कहीं यहां सेंट करना है यहां नालना है तो अगर हम यहां पर इसको करते हैं सबस्क्राइब करते हैं आपके पास हो गया है तो एक पी माइनस वाइन इंटू दी इसकल टू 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 एपॉन पी और यह हो गया आपका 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 अब हम क्या करेंगे हमको चाहिए इसके आपके अगर कुछ पता नहीं किया करना आपको अब कभी भी गणवे है कि सबस्क्राइब नहीं क्या करना है कर दो किसले क्लिक करना है कि वह इसके बाद क्या करें इसके बाद करें इसके बाद करें हमें कर दो तो कि आफिक पर अपर और यह आजा जागा फिर इले तो सिंप्लिये कर देए हमारा खांब जागा न इसा काम करते हैं कि इसमें मुल्टिप्लाइ करने जा रहे हम Q-R बोच साइड इसमें Q-R उसमें इसमें Q-R multiply करेंगे तो अगर इसको हम अलग-अलग करें एक सेकंड के लिए तो एक्स पलस दूसर चौक जाले है एक्स पलस पीवाइटू माइनस दीवाइटू multiply भाई multiply भाई क्या है multiply करना है Q-R और यह क्या हो गया A P Q-R कोई दिखत नहीं यहां पर बच्छो कोई समझें कोई प्रोब्लम नहीं हम क्या कियें अलग-अलग किया जब कुछ तो टूसर डिवाइट करते हो गया पी इंटू डी पी इंटू डी है यहां पर multiply क्या है multiply by Q-R ठीक है अब उसी तरह में यहां पर लिखेंगे यहां पर आपके पास क्या हो गया multiply by R-P यहां पर क्या हो गया आपके पास यहां पर concept क्या हो गया फेले तो यहां पर X कट गया Q-Dy2-Dy2 multiply by R-P आईए आपके पास क्या हो गया BQ-R-P ठीक है यहां पर हमारे पास क्या हो गये multiply करेंगे बच्छो पी माइनस क्यों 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 मुल्टिप्लाइब करेंगे तो आपके पास आगे हैं यहां पर एक्सक्राइब कर देखा जाए तो आर्च को एड़ कर देंगे तो मारे पास यह चीज आजागा इसका मतलब आर्च को एड़ करेंगे तो जीरो को बरावर हो जाएगा उसके लिए क्या करते हैं इसको मुल्टिप्लाइ कर लेते हैं थोड़ा सा लॉंग जा रहा है बट कुछ ज्यादा अभी तक हाड और फास नहीं है बस किलियर है तो इसको मुल्टिप्लाइब करते हैं त QXRX PQD by 2 कैसे कैसे multiply करें एक से multiply होब और इसके multiply होग collective लीकिए पिर इससे यह multiply करते हैं पी आर्डी बाइ टू फिर इसे यह मुटिप्लाइ करते हैं और यह मुटिप्लाइस होकर क्या जाएगा अर्ड ठीक है इस इकवर्टू हो गया आपके पास अब हम किसे पलस करेंगे हैं अब हम इसे करेंगे हैं यह हमारों के एक प्रिशन बन अंध्यांग देखते जाएए थोड़ा सा लॉग जाएगा इसको अगर हम मुटिप्लाइ करेंगे तो क्या हो गया आर्ड एक्स मैनस P X R Q D जफाइड बाइड बाइड तू और मैनस P Q D जफिर R D बाइड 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 तू पलस D P जबाइड बाइड बाइड तू इसकलब तू D Q R ईक्याँ आब इसका हो गया अब इसका करकूने साब नहीं पे मल्लिप्लाइग कर लेते हैं इसको में पर multiply कर देए कितना होने वाल अंधा जखिए x into p xp minus xq plus rdpq divided by 2 minus rqd divided by 2 minus pdq divided by 2 plus bpq divided by 2 crp minus q अगर हम अब तीनों को add करेंगे यह आपका होगी equation 1 यह होगी equation 2 यह होगी equation 3 अगर हम तीनों को add तो अब चलिए अब इन तो लोगा हम क्या करते है add कर लेते हैं तो हम आरशिस पहली mention कर देते हैं अगर हम पहली mention कर देंगे q minus r plus अगर हम आरशिस को add करें तो देखो बच्छों आपके पास lhs में है क्या एक यह है एक यह है एक यह है इसको आपस में add करना है तो qx अब देखो यहां पर आपको plus qx है और यहां पर देखो minus qx है आप चाहें तो आपके पास अगर कॉपी बढ़ा होगा तो आप आसानी से एक ही बार में तिनों को लिख करके add कर सकते हैं करना है तो आपके यहां माइनस में यहां माइनस है तो सब्सक्राइब माइनस होना चाहिए rd by 2 होगा ना यहां पर सब्सक्राइब करें तो लास्ट लास्ट हाँ और इसके साथ हो गया अब एक सब्सक्राइब और यहां पर आपके यहां पर सब्सक्राइब कर देखा रहे हैं सब्सक्राइब कर दिया ना जीरो भार इस ओड़ में अच्छा था थोड़ा सा क्लिकिलेशन में सब्सक्राइब क्याई पिर वह डिए पर जी था खेक् GIRा तो घ्रली था चेले अप το और यहां प्र आपके अऽम छिल्ट कर सकते हैं तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब तरह बढ़ते हैं अच्छा था चलिए अच्छा आपके तामने है आप इसको सॉल्ट कर सकते हैं और वीडियो सॉल्ट कीजिए करने इसको ओके ठीक है चलिए अब यहां दम लोग कोशन पढ़ते हैं इंटीर एंगल आपके कॉन्वेक्स पॉलिगॉन देखी बच्छों कॉन्वेक्स पॉलिगॉन इसके लिए आपको थोड़ा सा क्लास एट में जाना होगा क्लास एट में कॉन्वेक्स पॉलिगॉन सब पड़े होगे अच्छे दिखते हैं इनन एपी एक कॉन्वेक्स पॉलिगॉन है जिसका इंटीर एंगल एपी में यानि अरिफ्मेटिक प्रोगेशन में हैं पॉलिगॉन सबसे पहले यह पता करना पड़ेगा इस पॉलिगॉन है क्या अपको ओक्लास एट में याद हो जिनरली पॉलिगॉन दो टाइप को होते हैं पॉने कितने टाप कोते थे दू एक आपकम हो गया है तो फॉन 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 के यह था कि इछ इंटीरियर एंगल सब इंटीरियर एंगल के बाद किया जाए तो इछ इंटीरियर एंगल इस देन एक्स वस्य डिगरी हाना आप इसमें कोई भी एक आइंगल अगर एक्स वस्य डिगरी से बड़ा होजा तो इसे हम लोग क्या पहलेंगी कंद कर सब्सक्राइब याद रहने का तरीका बहुत चीज़ जादा हो इसमें कितने digit हैं, कितना alphabet हैं, 6 इसमें कितना alphabet हैं, 7 यानि, जसमें इंगिल कम हो, वो अपका Convex हो घिए हो और Каклем 6 कम को diver провci 6 से इंगिल noi को 6 कम को टारह न दो 6 और 7 जाया dhã को ने 6 जाया जाया में, higher तो 10 जायदा एथ नुट में अम हो इसमें इंगिल जाया अब है अब है वेड था स्मॉलेस्ट अंगल इस वन टॉंटी डिग्री यानि कि में चैच्चा दिया है अब आप पास क्या है आप हमारे पास कुछ ने फैंट नंबर आप यह पॉलिगॉन इसमें परपर्टिमिस करना पुलेगा बच्चे जो आपको याद होगा कि सम इंटीरियर अंगल का सम अफ इंटीरियर अंगल ऑफ पॉलिगॉन इन माइनस टू इंटू 180 इंटीरियर अनिकि हमारे पास क्या है वह भी जो हमारा पॉलिगॉन में साइड है उसके इंटीरियर करेंगे एक्सरी मुल्टिप्लाय करेंगे सम निकल जाए जैसे आप ही बता बच्चों कॉडिलेटर में सभी एंगल करेंगे सम कितना दिए होता पॉलिगॉन में सभी एंगल का सम निका सकते हैं कोई पॉलिगॉन के इंटीरियर एंगल का सम निका सकते हैं और हारे कोलिगॉन यहां पर कोरेंगे सकते हैं कि इंटीर आइंटीरियर को सम निकार्स्तित अच्छा अब हमारे पास है यहां परyang में सम का सम का फर्मूला भी है इसमें कहा इंटिरियर एंगिल जो है कोई भी एक कॉलिवन का अब हमारे पास एक प्रपर्टी था कि पॉलिवन में सभी एंगल कसम यह हमारा होता है तो एपी में जब है तो एपी में क्या कर सकते हैं तो एपी में क्या कर सकते हैं अब हमारे पास क्या है हमारे पास है एन नहीं है यह नहीं है यह इसना होगे अब बता बच्चों आजली इसको सॉल्व करते हैं कि फाइब माइनस फाइब है यहां तो पास कॉमनिकल लगा पास कॉमनिकल लगा कि तो बच्चेगा अच्छा इसको पहले जूज है मल्टिप्लाइ कर लेते ना कि यहां से इसको हम फाइब पामा निकाल लेते हैं तो फाइब एन बाइब टू यहां से जाएगा फूर और सेवन प्लस एन होजाएगा फोटी सेवंटी है और यहां से जाएगा अब यह सारे से इसको हम इधर ट्रांसफर कर देते हैं तो अब के पास आजाएगा फूर्टी सेवन प्लस एन इस इकॉल टू एन माइनस टू इन्टू गानेटी डिग्री मल्टिप्लाइब यह रिसी वोकल मल्टिप्लाइब होगा अब यहां से हो गया हमार पास कितना 47 प्लस एन इसकल टू एन माइनस टू इसकर दिये हैं इस एन को मिधरी मल्टिप्लाइब कर देता है इस एन को मिधरी मल्टिप्लाइब कर देता है इस एन को मिधरी मल्टिप्लाइब कर देता है इस एन को मिधरी मुल्टिप्लाइब कर दिये हैं सब्सक्राइब कर दो इसमें कितना जागा 3 ही और 25 किता जागा 25 प्लस 25 प्लस 144 इसकल जागा ये कितना 17 प्लस 9 है ना यहां सब्सक्राइब कितना जागा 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 एक मिनिट माइनस नहीं हो गया आप है माइनस हो जागा ना माइनस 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 है ना क्योंकि हमारे पास 47 माइनस 72 तो हमारे 24 जागा तो माइनस तो होगा नहीं है ऐसा भी साइड हमारे माइनस में होता नहीं है तो एनको तो अगर हम एन का वैली 16 रखते हैं तो हमारे पास स्पॉंसर्टर माई रखा लेट तो आपके पास आगा है यहाँ पे एक वैली क्या बच्चों 120 तो आपके पास क्या जाएगा 120 प्लस 75 यानिकी 195 अब ध्यान देने वाले बात क्या है अब ध्यान देने वाले बात है कि इसका भी तो यूज कर लो पंगेश का भी तो यूज कर लो यहाँ पर अगरा में का वैली 16 पूट करते हैं तो हमारे पास आइंगे लाता आपके प्लस इन मानें इंटु दी तो एक अवहलो है 120 और 8 इंटु 5 166 कमी आरा ना अब बात को समझे एक तरफ से एंगल आरा आ आपको 160 एक तरफ से एंगल आरा क्या 195 एक तरफ से एंगल आरा पॉसिबल नहीं है यानि एक तरफ से एक तरफ से एक तरफ से नहीं करता है और हमारा इंटु 9 हो जादा पॉसिबल कि इसका इंगल क्या है इसका जो फाइनल अंसर होगा वो 9 होगा तो नमबर अप्साइड कर दो नाइन आई हो फॉसिप क्या था बहुत इजी कॉंसेट था कि कोई पॉलिगोन है जिसमें आ स्मॉले से लिए और इसमें क्या है इसका प्रफिश को निकालना था प्लास एट का मोग दो फॉर्मूला उचके पहला तो कॉंव पॉलिगोन कहते किसे उसका भी जाया और दिसा नम सम अब दे साइड सम अब साइड आप पुट के वहले सिर्फ इसको सॉल्व किये साथे बच्चों सिर्फ इसको सॉल्व करने पर हमारा एनिस बल्डो नाइन और एनिस बल्डो सिक्टिन दोनों आया अब सिक्टिन की नहीं होगा और में चेक करके बजा दिनों तो सिर्फ का होगा नहीं ठीक है